दोस्तों आज के सब वीडियो में हम आपको बॉलिवुट के कई ऐसे कपल्स के बारे में बताएंगे जिन्होंने साल 2022 में बेबी को जनम दिया वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आलिया भट और रनबीर कपूर की आलिया भट और रनबीर कपूर बॉलिवुट के सबसे क्यूटेस्ट कपल में से एक हैं 14 अप्रेल को शादी के बंधन में बनने के बाद या बॉलिवुड एस्टार आलिया और रनबीर सभी के फेबरेट बन गए और शादी के 7 महीने बाद ही 6 नवंबर को इन्होंने अपने पहले बच्चे का स्वागत किया आलिया भट ने बेबी गर्ड को जनम दिया जिसका ना मुंबई 2018 की दिन मुंबई में शादी की और फिर इस फेमस कपल ने 20 अगस्त 2022 को एक बेटे को जनम दिया जिसका नाम इन्होंने वायू कपूर रखा नवर 3 पर भारती सिंग और हरसर लिमबाचिया भारती सिंग को भला कौन नहीं जानता भारती सिंग सभी की चहेती हैं लोग इनको बहुत ही पसंद करते हैं कॉमेडियन भारती सिंग ने तीन अपरेल 2022 के दिन ही एक बेटे को जनम दिया और अपने बेटे का नाम लक्ष र फेमस एक्ट्रेस विपासा वसु ने 30 अप्रेल 2016 को करन सिंग ग्रोवर से बंगाली रिती रिवास से शादी गी और फिर कुछ साल भी थे और 2022 में 12 नमबर को विपासा वसु ने एक लिटल प्रिंसस को जरम दिया विपासा वसु ने अपनी बेटी का नाम देवी वसु सिंग ग्रोवर रखा है पाचवे नमबर पर देवीना बैनर्ट जी और गुरमीत सिंग आ रहे हैं देवीना बैनर्ट जी और गुरमीत चौधरी को भला कौन नहीं जानता इन्होंने स्रीराम और सीधा का करदार बखुबी निभाया देवीना और गुरमीत ने 15 फरवरी 2011 में शा जाने मानी एक्ट्रेस काजोल अगरवाल एक फेमस एक्ट्रेस है उन्होंने हाली में 19 अप्रेल 2022 को एक बेबी बॉई को जनम दिया काजोल अगरवाल ने अपने बेटे का नाम नेल रखा है दोस्तों आपको बताते चले कि अभी हाली में सिंगर नेहा ककड की प्रेगनेंस कि भी खबरें उफान पर हैं दोस्तों आपको वीडियो की जानकारी कैसी लगी और आपकी सबसे फेबरेट अक्ट्रेस कौन है कमेंट करके सरू बताईएगा